इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे साउथ अफ्रीका और दोस्तों इंडिया का आज का जो थर्ड ओडीआई मैच है ना, इस रिगार्डिंग दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। यदि आप स्मॉल लीग खेल रहे हो, दो मेंबर, तीन मेंबर, चार मेंबर, तो किस ग्यारह प्लेयर को दोस्तों आप अपनी टीम में लेके जाओगे। यदि आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो जिसमें दस हज़ार से ऊपर मेंबर वाले जो भी लीग होते हैं, उसमें दोस्तों आप किस प्लेयर पे रिस्क ले सकते हो जिनका सिलेक्शन कम है, और रिस्क लेना है तो दोस्तों क्यों लेना है, कैसे लेना है, ट्रम्प कार्ड प्लेयर दोस्तों इस मैच में आपके लिए कौन प्लेयर बन सकता है, टोटल इन्फॉर्मेशन दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा इस मैच के रिगार्डिंग, जो दोस्तों आपको एक बेस्ट टीम बनाने में बहुत हेल्प करेगा, ठीक ना दोस्तों। एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि अभी तक तीन ओडीआई मैच हुए हैं, जिसमें दोस्तों फर्स्ट मैच इंडिया की टीम ने विन किया, सेकेंड मैच दोस्तों इंडिया की टीम ने लॉस किया। लेकिन मैं एक और चीज़ आपको बताऊंगा दोस्तों, देखो जो सेकेंड मैच इंडिया की टीम ने लॉस किया ना, उसका रीज़न खराब बैटिंग तो है ही, लेकिन सबसे बड़ा जो रीज़न है ना वो ये है दोस्तों इंडिया ने बहुत ख़राब फील्डिंग किया। आपको ध्यान होगा यदि आपने मैच देखा होगा, स्टार्टिंग के एक से दस ओवर के बीच में इंडिया ने टोटल चार कैच ड्रॉप किए अफ्रीका के दोनों ओपनर को। भाई इतना मौका यदि आप किसी को दोगे तो क्यों नहीं वो स्कोर करेगा। तो इस मैच को इंडिया को विन करना है ना तो यार फील्डिंग सही करना पड़ेगा। यदि फील्डिंग सही करती इंडिया आराम से विन कर जाएगी, फील्डिंग फिर से खराब की खराब होगा। और स्पेशली स्लिप फील्डर, क्योंकि स्टार्टिंग के जो भी ओवर होते हैं ना और वहाँ पे जो भी कैच जाते हैं वो स्लिप में जाते हैं। सेकेंड मैच में रिचू रैकवाट ने दोस्तों एक कैच ड्रॉप किया, संजू सैमसन से ड्रॉप हुआ, रिंकू सिंह से ड्रॉप हुआ, बहुत सारा कैच ड्रॉप हुआ था, इसी वजह से सेकेंड मैच इंडिया हार गई थी। अब let's see दोस्तों इस मैच में होप इंडिया बेटर करे और हम लोग भी अपना बेस्ट करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मैच के रिगार्डिंग हम लोग अपने पिच के बारे में। तो दोस्तों ध्यान रखना, न्यू स्टेडियम है, न्यू वेन्यू रहेगा। यह मैच दोस्तों बोलैंड पार्क में खेला जाएगा। बोलैंड पार्क में दोस्तों जो लास्ट ओडीआई मैच हुआ था ना, उस मैच में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए देखने के लिए। उस मैच में टोटल नौ विकेट दोस्तों गिरे थे, ठीक ना। और इस नौ विकेट में दोस्तों जानते हो पांच विकेट दोस्तों स्पिन को मिले थे। जी हाँ दोस्तों, यही सबसे इंपॉर्टेंट बताना था। और चार विकेट दोस्तों फास्ट को मिले थे। That means यहाँ पे स्पिनर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, स्पेशली दोस्तों लेफ्ट आर्म स्पिनर को यहाँ पे सबसे ज़्यादा विकेट मिलता है। और इस मैच में भी लेफ्ट आर्म स्पिनर है दोस्तों, अक्षर पटेल, महाराजा, ऐसे बॉलर दोस्तों इस पिच पे बहुत अच्छा करके जा सकते हैं। मैं आगे बताऊंगा कि उनको किस तरह से आपको अपने कॉम्बिनेशन में रखना है, ठीक ना। एवरेज स्कोर का दोस्तों बात करें तो एवरेज स्कोर दोस्तों इस पिच का 249 और दोस्तों 270 के बीच में रहता है। सबसे ज़्यादा दोस्तों यहाँ पे कोई एवरेज स्कोर लगे हैं जिसके बीच में, तो दोस्तों ये यही है। तो इस मैच का एवरेज स्कोर आप यही मान के चलना, क्योंकि दोनों टीमों का बैटिंग उतना स्ट्रांग नहीं है।
दोनों टीमों का दोस्तों मैच वही डिसाइड करेगा कि स्टार्टिंग के 10 ओवर में दोनों टीम कैसी खेलती है, कितना ज़्यादा दोस्तों वहाँ पे विकेट लॉस होता है। ये बात हो गया दोस्तों पिच के बारे में। अब हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों मैच के रिगार्डिंग कॉम्बिनेशन पे। कॉम्बिनेशन में दोस्तों जाने से पहले एक और चीज़ दोस्तों, आई होप आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं किया दोस्तों तो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस मैच के रिगार्डिंग जो फाइनल पिच रिपोर्ट आएगा जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है वो मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर करूंगा टॉस से पहले। उसके बाद टॉस रिपोर्ट भी मैं वहीं पे शेयर करूंगा। प्लेइंग 11 या अपने टीम में कोई चेंजेस करना होगा या कोई इंपॉर्टेंट ट्रम्प कार्ड प्लेयर शेयर करना होगा पिच को ध्यान में रखते हुए, तो मैं सभी डिटेल आपके साथ फिर से टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दें, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। अब चलिए फोकस करते हैं कॉम्बिनेशन पे, स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में फर्स्ट ऑप्शन राहुल का मिलेगा जो आपके लिए मस्ट पिक है, ठीक ना। किसी और प्लेयर को दोस्तों आप लो चाहे ना लो, विकेट कीपिंग सेक्शन से राहुल इंपॉर्टेंट रहेंगे। क्यों इंपॉर्टेंट रहेंगे? बिकॉज दोस्तों एक तो लास्ट मैच में 50 प्लस स्कोर करके आ रहे हैं, इंडियन टीम के कैप्टन है, और ऐसे भी राहुल दोस्तों अभी बहुत ज़्यादा एग्रेसिव खेल नहीं रहे हैं, बॉल को ध्यान में रख के स्कोर कर रहे हैं, क्योंकि इनके पास बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर नहीं है, तो इसलिए राहुल मस्ट पिक है आपके लिए, ठीक ना। फिर नीचे एच कार्लसन, देखो दोस्तों अभी का जो दो मैच हुआ है ना, एक मैच में दोस्तों कार्लसन का बैटिंग आया फ्लॉप रहे, सेकेंड मैच में दोस्तों बैटिंग आया नहीं। तो मैं यहाँ पे आपको क्या रिकमेंड करूंगा कि यदि आप साउथ अफ्रीका टीम को फेवर करके टीम बना रहे हो ना, और स्पेशली साउथ अफ्रीका की टीम फिर से बैटिंग सेकेंड करे, वहाँ पे आप इनको ड्रॉप करके रिस्क ले सकते हो। लॉजिकल रिस्क बता रहा हूँ, लॉजिकल दोस्तों रिस्क क्या है कि साउथ अफ्रीका की टीम सेकेंड बैटिंग करे तो हो जाए दोस्तों फिर से इनका बैटिंग करने का चांस ना मिले, अफ्रीका की टीम स्टार्टिंग में ही चेज कर दे, और ऐसा कॉम्बिनेशन जिसमें साउथ अफ्रीका को हम लोग फेवर कर रहे हैं, तो वहाँ पे ये ट्रिक आप यूज कर सकते हो कार्लसन पे। प्लेयर तो दोस्तों अच्छे हैं, अच्छे इसलिए क्योंकि इन्होंने वर्ल्ड कप में बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था, और वर्ल्ड कप के बाद जो ये लास्ट दो ओडीआई मैच इन्होंने खेला है इंडिया के अगेंस्ट, जिसमें फर्स्ट मैच में परफॉर्म नहीं किया, तो ऐसा नहीं कि बहुत खराब प्लेयर है, ठीक ना। संजू सैमसन को नहीं ट्राई करना, के विराने को नहीं ट्राई करना। अब बात कर ले इधर बैटिंग सेक्शन, तो बैटिंग सेक्शन से के जोंडो को बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, दो मैच खेले हैं, फर्स्ट मैच में 40 प्लस स्कोर, सेकेंड मैच में दोस्तों 100 प्लस स्कोर, 199, 119 स्कोर किए थे सेकेंड मैच में। मैं एक और चीज़ दोस्तों बताऊं, यदि आपने देखा होगा फर्स्ट मैच में इनका एक कैच ड्रॉप हुआ था, सेकेंड मैच में दोस्तों इनका दो कैच ड्रॉप हुआ था।
यदि स्टार्टिंग में दोस्तों इनका कैच पकड़ लेते रिंकू सिंह तो दोस्तों ये स्टार्टिंग में ना 14 रन पे ही आउट थे। फिर सेकेंड कैच दोस्तों इनका ड्रॉप हुआ 35 रन पे, तब जाके भाई ने 119 रन का स्कोरिंग किया लास्ट मैच में। तो खिलाड़ी ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा टेक्निकल प्लेयर है, यदि आपने इनका बैटिंग देखा होगा तो उतना टेक्निकल आपको दिखे नहीं होंगे। स्पेशली दोस्तों लेग साइड में ये बहुत ज़्यादा टेक्निक के साथ नहीं खेलते, फास्ट बॉलर पे इनको दिक्कत है। तो मैं यहाँ पे आपको क्या रिकमेंड करूँगा, मैं सेफ जा रहा हूँ, स्मॉल लीग में रख रहा हूँ, लेकिन ग्रैंड लीग में आप इन पे रिस्क जरूर लेना, ठीक ना। यदि इंडिया की टीम स्टार्टिंग में आउट कर जाती है तो फिर साउथ अफ्रीका के लिए ये चीज़ रिस्क हो जाएगा, ठीक ना। तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि सिलेक्शन हाई है तो हम लोग सभी टीम में ना रख ले, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। साई सुदर्शन बहुत अच्छे दिखे, टेक्निकल प्लेयर है, अच्छे दिखे भी है बहुत ज़्यादा दोस्तों, ये नहीं कि इनका कैच भी ड्रॉप होता है, परफेक्ट स्कोर करते हैं। दो मैच खेले, दोनों मैच में 50 प्लस स्कोर किए, ये इंपॉर्टेंट पिक है। और ऐसे भी जो सेकेंड मैच हुआ था इंडिया साउथ अफ्रीका ओडीआई, उसमें हम लोगों ने इनको रखा भी था और भाई ने कुछ खास हम लोग को विनिंग करवाने में भी हेल्प किया था। रिजा हेंड्रिक्स मैं अभी नहीं ट्राई कर रहा हूँ, लास्ट मैच में I know 50 plus score करके आ रहे हैं, लेकिन उतना साउंड प्लेयर नहीं दिखे हैं। फर्स्ट ओडीआई में टोटली फ्लॉप रहे और सेकेंड मैच में भी दोस्तों इनका भी दो दो कैच ड्रॉप हुआ था पावर प्ले में, और इनका तो दोस्तों दो ही रन पे कैच ड्रॉप हो गया था। मुकेश कुमार के बॉल पे ऋतुराज गायकवाड़ ने स्लिप में बहुत सिंपल सा कैच ड्रॉप कर दिया था, तो इसलिए मैं इनको बैक नहीं कर रहा हूँ। रिंकू सिंह लास्ट मैच में बॉलिंग करके एक विकेट ले गए थे, लेकिन स्टिल दोस्तों बॉलिंग ये सभी मैच में नहीं करते हैं, ठीक ना। आपको भरोसा दिखाना हो तो नीचे से आठ दसन को मस्त पिक करके ले जाइए। साउंडेड प्लेयर है, टेक्निकल प्लेयर है, अच्छे प्लेयर है, लास्ट मैच में भी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। मिलर को ऐसे टीम में सिर्फ ट्राई कीजिएगा जब दोस्तों आप साउथ अफ्रीका के टॉप ऑर्डर बैट्समैन को नहीं रख रहे हो। जैसे दोस्तों आप इधर से के जोंडो को नहीं ना रख रहे हो तो आप मिलर को ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। फिर नीचे दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऋतुराज गायकवाड़, दो मैच खेले, दोनों मैच में दोस्तों फ्लॉप रहे और ये भी दोस्तों उतना अच्छा दिखे नहीं है यार दोनों मैच में, इनको दिक्कत हो रहा है। स्पेशली दोस्तों एन बगल के सामने तो दोनों मैच में इन्होंने स्ट्रगल किया है, बट स्टिल दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़ ऐसा प्लेयर है यदि स्टार्टिंग में बच जाता है ना तो आराम से दोस्तों ये 50 60 70 रन करके जाएगा। तो ऐसा नहीं कि सिलेक्शन दोस्तों 50 है तो आप इनको टोटली ड्रॉप करो, ध्यान रखिएगा। हो सकता है दोस्तों मैं अपने फाइनल टीम में इनको अपने टीम में अपडेट भी कर लूँ। और राउंडर सेक्शन से दोस्तों हम लोग ट्राई करेंगे मार्करम और दोस्तों अक्षर पटेल को। क्यों, मैं पहले वो बताता हूँ। मार्करम दोस्तों आपको बॉलिंग भी कर रहे हैं, साथ ही साथ दोस्तों आपको बैटिंग भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो इनके बारे में तो दोस्तों कुछ सोचना ही नहीं है, कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन है, ठीक ना। अक्षर पटेल क्यों इस मैच में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं दोस्तों, मैं उसके रिगार्डिंग आपके साथ शेयर करूंगा। देखो एक तो दोस्तों इस पिच पे स्पिन को बहुत ज़्यादा विकेट मिलता है और जो लेफ्ट आर्म स्पिनर होते हैं ना, यहाँ पे उनका बॉल दोस्तों ग्रिप भी करता है और दोस्तों बहुत ज़्यादा टर्न भी करता है, तो डेट्स वाई दोस्तों अक्षर पटेल पे इस मैच में हम लोग रिस्क ले सकते हैं।
जिनको रिस्क ना लेना हो अक्षर पटेल के जगह दोस्तों आप अदर प्लेयर को भी ट्राई कर सकते हो। मैं अक्षर पटेल को एज अ ट्रम्प कार्ड इस मैच में ट्राई कर रहा हूँ। ऊपर आपको मल्डर का भी ऑप्शन मिलेगा। मल्डर दोस्तों यदि साउथ अफ्रीका की टीम बॉलिंग फर्स्ट करे आप कंसिडर करके जा सकते हैं, अच्छे बॉलर है, बॉलिंग दोस्तों एटलीस्ट आपको पाँच से छः ओवर का जरूर करके देंगे। और स्पेशली क्योंकि दोस्तों फ्लेकवाडो नहीं खेल रहे हैं तो मल्डर हंड्रेड परसेंट श्योर रखिएगा, ये खेलते हुए आपको जरूर दिखेंगे, ठीक ना। तो मल्डर पे थोड़ा ध्यान रखिएगा, नीचे आपको किसी पे और उतना फोकस नहीं करना। अब बात कर ले इधर दोस्तों बॉलिंग सेक्शन, तो बॉलिंग सेक्शन से अक्षदीप सिंह मेरे टीम में रहेंगे, विकेट टेकर बॉलर है, बहुत बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। अक्षदीप सिंह को आपको किसी भी टीम से ड्रॉप नहीं करना। आवेश खान पे आप रिस्क ले सकते हो। यदि दोस्तों आप एवरेज टीम बना रहे हो जिसमें साउथ अफ्रीका टीम को थोड़ा सा फेवर कर रहे हो तो वहां पे आप इनको ड्रॉप कर देना। यदि आप टोटली वन साइडेड कॉम्बिनेशन बना रहे हो इंडिया को फेवर करके, वहां पे फिर आप इनको लेके जा सकते हैं। स्पेशली ग्रैंड लीग में जरूर आप ये काम कीजिएगा, ठीक ना। फिर नीचे दोस्तों एन बलगर बहुत अच्छे दिखे हैं यार, सेकेंड मैच में बोले तो इनका ये सेकेंड ओडीआई मैच था, एक्सपीरियंस उतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन तब भी भाई ने लास्ट मैच में बहुत बेहतरीन बॉलिंग किया है। स्पीड बहुत अच्छा है, लंबे कद के दोस्तों, जिसे इनको बाउंस भी बहुत बढ़िया मिलता है। और स्पेशली क्योंकि मैंने अपने टीम में आप इधर से देखोगे तो अभी के लिए ना गायकवाड़ को नहीं रखा है, तो फिर दोस्तों मैं इनको जरूर रखूंगा। यदि इनको मैं नहीं लेता हूं तो फिर दोस्तों ध्यान रखना गायकवाड़ मेरे टीम में होंगे। फिर नीचे दोस्तों आपको पी हेनरिक का ऑप्शन मिलेगा। लास्ट मैच में अच्छा बॉलिंग किए, लेकिन देखो दोस्तों हेनरिक ना अच्छा बॉलर तो है डेफिनेटली, बॉलिंग फर्स्ट यदि अफ्रीका की टीम करती है तो लेके जा सकते हो, बॉलिंग फर्स्ट में इनका अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन बॉलिंग सेकंड में स्पेशली दोस्तों ओडीआई में बहुत खराब रिकॉर्ड भी है। तो टॉस के आधार पे दोस्तों बी हेनरिक्स को आप ट्राई कर सकते हैं अपने टीम में। फिर नीचे दोस्तों आपको मिलेगा केशव महाराजा। देखो दोस्तों मैं अभी के लिए महाराजा को टीम में रख रहा हूँ क्योंकि इस विकेट पे स्पिनर को विकेट मिलते हैं, लेकिन महाराजा के जगह दोस्तों आप ऊपर से बी हेनरिक को भी टीम में आप रोटेट कर सकते हैं। कुलदीप यादव मेरे टीम में मस्ट पिक है दोस्तों, कुलदीप यादव को मैं ड्रॉप करने के लिए नहीं बोलूंगा। लास्ट मैच में I know दोस्तों अभी तक बहुत बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं किए हैं, लास्ट मैच में इनका ठोकाई भी दोस्तों बहुत ज़्यादा हो गया था, कौन किया था तो दोस्तों इधर से के जंडो ने बहुत इन पे सिक्स मारे थे, लेकिन स्टिल दोस्तों ध्यान रखना इस पिच पे कुलदीप यादव का जो लास्ट जब ये सीरीज हुआ था साउथ अफ्रीका इंडिया का 2022 में, वहाँ पे भाई ने बहुत बेहतरीन दोस्तों परफॉर्मेंस किया था। तो कुलदीप यादव को ड्रॉप मत कीजिएगा, लेके जाइए कुलदीप यादव को इस मैच में। फिर नीचे एल विलियम्स का ऑप्शन मिलेगा, डेथ में बॉलिंग करने आते ही, यही एक रीजन है कि मैं इनको अपने टीम में बैक कर रहा हूँ। लेकिन एल विलियम्स के जगह दोस्तों ध्यान रखना बी हेनरिक को भी आप रोटेट कर सकते हो, एक तो ये भी आप रोटेशन मैंने केशव महाराजा वाला भी बताया, साथ ही साथ ऑलराउंडर सेक्शन से डब्ल्यू मल्डर ध्यान रखना मल्डर को भी आप ट्राई कर सकते हो, ठीक ना, डब्ल्यू विलियम्स के जगह पे। मल्डर के साथ एक एडवांटेज क्या मिलेगा कि आपको ये बैटिंग बैकअप भी दे देता है, ठीक ना। बॉलिंग आपको पाँच से छः ओवर देगा और बैटिंग दोस्तों आपको ये पाँच नंबर पे करने आ जाता है मिलर के बाद, तो आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं एल विलियम्स के जगह। मुकेश कुमार अच्छे बॉलर है, विकेट नहीं मिल पा रहा है, प्रॉब्लम यही है। और ऐसे भी यार इनके बॉल पे ना कैच भी बहुत ड्रॉप होता है। लास्ट मैच में भी दोस्तों दो कैच ड्रॉप हुआ था इनके बॉल पे, नहीं तो ये दो विकेट लेके आते हैं। ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे यदि आप इंडिया टीम को टोटली फेवर कर रहे हो और साउथ अफ्रीका टीम के टॉप ऑर्डर बैट्समैन अपनी टीम में आप रखना ही नहीं चाहते हो, नहीं रख रहे हो, तो फिर वहाँ पे इस खिलाड़ी को रखना आपके लिए ध्यान रखना मस्ट पिक है, ठीक ना दोस्तों। इस प्लेयर पे थोड़ा सा ध्यान जरूर रखिएगा, Mukesh Kumar game changer pick बन सकते हैं। अभी तक अच्छे दिखे हैं, बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं किए हैं। स्विंग अभी भी इनका बॉल दोस्तों बहुत बढ़िया कर रहा है। शमसी दोस्तों खेले नहीं है लास्ट मैच, चहल को दोस्तों मुझे नहीं लगता है इंडिया की टीम मौका देने वाली है, क्योंकि ऑलरेडी मुझे जहाँ तक लगता है दोस्तों इस मैच में भी कुलदीप खेलेंगे ही खेलेंगे, अक्षर खेलेंगे ही खेलेंगे। हाँ, यदि दोस्तों बहुत ज़्यादा दोस्तों एक्सपीरियंस करके अक्षर पटेल को टीम हटा देती है तो इनके जगह में भी दोस्तों तब जाके चहल खेल जाए। तो यदि अक्षर नहीं खेले, चहल खेले, तो आप डायरेक्ट अक्षर के जगह चहल को टीम में रख लीजिएगा, ठीक ना, ये भी आप कर सकते हैं। आज दोस्तों जो ये अफ्रीका और इंडिया वाला मैच है ना, देखो दोस्तों इस मैच में ना एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा, स्पोर्ट्स बाजी पे ना ये छोटू सा आपको ये ग्रैंड लीग दिख रहा है एक लाख का, कंफर्म कॉन्टेस्ट जरूर ट्राई करना। रीजन क्या है ट्राई करने का, कंपटीशन देखो सिर्फ चार हज़ार मेंबर के बीच में कंपटीशन है, उनचालीस रुपया का कॉन्टेस्ट है जिसमें दस परसेंट ऑलरेडी बोनस यूज हो जाएगा आपका, और फर्स्ट प्राइस दस हज़ार है, कंफर्म कॉन्टेस्ट है, ट्राई जरूर कर सकते हैं, ठीक ना। एक तो ये हो गया, और भी आपका बजट हाई हो तो हाई बजट वाला भी कॉन्टेस्ट दोस्तों यहाँ पे आपके लिए उपलब्ध है, जिसमें ऑलरेडी देखो सभी में बोनस यहाँ पे ना सबसे ज़्यादा यूज होता है यार। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, यदि आप न्यू यूजर हो, फर्स्ट टाइम दोस्तों यदि आप स्पोर्ट्स बाजी पे यदि हंड्रेड रुपया आप डिपॉजिट करते हो ना, हंड्रेड रुपया या हंड्रेड रुपया से ज़्यादा, ये आपको ये दिख रहा है दस रुपया वाला कॉन्टेस्ट, आप ये फ्री में ज्वाइन कर लोगे, कोई पैसा नहीं देना है। जैसे ही आपने सौ रुपया डाला फर्स्ट टाइम, ये कॉन्टेस्ट आपका यहाँ पे दस रुपया लिखा हुआ है ना, ये ऐसे कट हो जाएगा। और एक और मैं डिपॉजिट ऑफर शेयर करना चाहूँगा, यदि आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम यूजर हो, फर्स्ट टाइम आपने रजिस्टर कर रहे हो और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट कर रहे हो ना एटलीस्ट फाइव हंड्रेड रुपीज़ और फाइव हंड्रेड से ऊपर, तो दोस्तों ये इनका ग्रैंड लीग का कॉन्टेस्ट है जो उनचालीस रुपये यहाँ पे लिखा हुआ है ना, ये यहाँ पे कट हो जाएगा और आप जीरो रुपया में लगा लोगे। That means आपका सौ रुपया का बजट हो तो ये कॉन्टेस्ट फ्री में ज्वाइन, यदि पाँच सौ यदि आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो तो इनका ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट आप फ्री में ज्वाइन कर लोगे। तो ये डिपॉजिट ऑफर का लाभ जरूर लीजिएगा।
और स्मॉल लीग यहाँ पे जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि देखो यार कंपटीशन कम है और अच्छा खासा विनिंग होता है। टी टेन में हम लोग तो विनिंग करते ही हैं, साथ ही साथ इंटरनेशनल मैच में भी आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जितना कॉन्टेस्ट देखिएगा ना सभी में बोनस का यूज जरूर होता है। यहाँ पे आपका बोनस कभी भी बर्बाद नहीं जाएगा। तो जिन भाइयों ने अभी तक स्पोर्ट्सबाजी ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, इसका लिंक आपको नीचे ही मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन सेक्शन में। डिस्क्रिप्शन सेक्शन ओपन कीजिएगा, लिंक है, जाइए दोस्तों उस लिंक से स्पोर्ट्सबाजी ऐप को डाउनलोड कीजिए, लॉगिन कीजिए। और जब आप लॉगिन करते हैं तो Refferal Code S H A R M A और जी शर्मा जी ज़रूर डाल दीजिएगा, जिससे दोस्तों जो डिपॉजिट ऑफर है ना उसका आप लाभ ले पाओ। इसको आप मिस नहीं कीजिएगा, ठीक ना दोस्तों। और टीम तो मैं आपको स्पोर्ट्सबाजी का प्रोवाइड कर ही दूंगा। अब बात कर ले इस मैच के रिगार्डिंग कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो मार्करम मैं कैप्टन कर रहा हूँ, वाइस कैप्टन मैं राहुल के साथ जा रहा हूँ। अनदर कैप्टन बीसी का बात करें इस मैच में किस पे आप रिस्क ले सकते हो, तो दोस्तों एक तो आप अक्षदीप सिंह पे रिस्क ले सकते हो, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। इस पिच पे दोस्तों आप कुलदीप पे भी रिस्क ले सकते हो, अक्षर पे भी रिस्क ले सकते हो। और स्पेशली इंडिया की टीम बैटिंग फर्स्ट करे तो अक्षर पटेल पे वाइस कैप्टन करके रिस्क ले सकते हो, क्योंकि बैटिंग फर्स्ट में इनका बैटिंग भी आ जाएगा और बैटिंग से एटलीस्ट ये तीस रन भी स्कोर कर दे और बॉलिंग से दो तीन विकेट ले गए तो फिर आपका वाइस कैप्टन का काम कर देंगे। अभी के लिए दोस्तों आप लोग इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए दोस्तों सेम इसी टीम से। टॉस के बाद इस टीम में यदि कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो कोई नहीं दोस्तों ना, मैं आपको फिर से फाइनल कॉम्बिनेशन टेलीग्राम पे भी एक बार जरूर अपडेट कर दूंगा। I hope आप लोगों ने टेलीग्राम को ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं क्यों दोस्तों कर लीजिएगा, इसका लिंक आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दें, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। तो फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.